So hi everyone this is Saurabh Thakur और काफ़ी लंबे समय बाद मैं आज आप लोगों के बीच आया हूँ। आप लोगों की बहुत सारी शिकायतें थी कि सर आप कोई वीडियो क्यों नहीं बना रहे हैं। तो जब से इस जॉब में आया हूँ बहुत बिजी लाइफ हो गई है और ढाई महीना तो मैं इलेक्शन ड्यूटी में था तो ढाई महीना तो मेरा उसी में चला गया। मेरा प्लान था कि मैं आपके लिए वो नोट्स जो मैं तैयार कर रहा था MAJOR WORKS की जो क्रिस्प समरी है वो तैयार करूँगा, लेकिन वो हो नहीं पाया। जब मैं इलेक्शन ड्यूटी से फारिग हुआ तो मेरा पीएचडी का काम आ गया, इधर से जॉब का अलग है, तो थोड़ा सा मुश्किल हो गया मेरे लिए लेक्चर्स बनाना या कोई नई वीडियो बनाना। तो अभी क्योंकि हमारे पास सिर्फ और सिर्फ तीन चार दिन रह गए एग्जाम के लिए, जो कि आपका एटीन्थ जून को होने वाला है। लेकिन अभी इसमें काफ़ी सवाल उठ रहे कि क्या ये एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, और पोस्टपोन भी हो सकता है क्योंकि नीट का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें बहुत बड़ा स्कैम हुआ है। तो ऐसा हो सकता है कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो, उसकी अभी कोई खबर है नहीं क्योंकि एक दो एग्ज़ाम पोस्टपोन कर भी दिया है एनटीए ने। तो हो सकता है आपका ये वाला एग्ज़ाम भी पोस्टपोन हो जाए, लेकिन पोस्टपोन होने का मतलब ये नहीं है कि आपकी तैयारी में कोई कमी हो या फिर आप बिल्कुल रिलैक्स हो जाए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। तो मैं ये वीडियो बनाने का पर्पस सिर्फ यही है कि मैं आपको लास्ट मोमेंट में बताऊँ कि आप कैसे अपनी स्ट्रेटेजी को आ, मतलब चेंज कर सकते हैं, आप स्ट्रेटेजी अपना सकते हैं जिससे कि आप एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर करें। आ, पहले भी मैं आपको बोल चुका हूं, अभी मुझे याद आया, टेलीग्राम चैनल आप मेरा ज्वाइन करके रखिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई भी न्यू Update होगी, नोट्स से रिलेटेड Update होगी, तो मैं वहां आपको आसानी रहेगी देने के लिए, आपको भी आगे आसानी रहेगी जो भी उससे आगे का प्रोसीजर रहेगा, ठीक है। तो फिलहाल बात यह है कि English Literature की मैं बात कर रहा हूं। तो English Literature में मैं आपको हमेशा ही बोलता हूं, हर वीडियो में बोलता हूं that the most important and complicated topics are literary theory, literary criticism, cultural studies और बस यही है सबसे डिफिकल्ट टॉपिक। और British history is is also very important topic, लेकिन कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, रट्टे मार रट्टे मारने वाला, ठीक है। तो BRITISH HISTORY में आप अच्छे से रट्टा मारें, ठीक है। uh, मेरे नोट्स जिन लोगों ने लिए हैं, मुझे फीडबैक भी आपका मिलता रहता है, काफ़ी हेल्पफुल आपके लिए नोट्स रह रहे हैं, इसकी मुझे बहुत खुशी है। और आप लोग मेहनत करिए, बस मेहनत करिए, मेहनत पे जोर दीजिए, क्योंकि आप लोग मेहनत करेंगे तभी कुछ होगा, है ना। हमने तो जितना हम कर सकते हैं, हम तो सिर्फ आप लोगों को गाइड कर सकते हैं ना। तो जितना मैं कर सकता था मैंने कर दिया है, मैंने नोट्स आपको दिए हैं, और आपने अगर नोट्स अभी तक नहीं लिए हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उन, उन लिंक्स पे आप क्लिक करके नोट्स ले सकते हैं। कोई दिक्कत आती है तो mail आईडी मैंने अपनी दी है, डिस्क्रिप्शन में ही वो होगी, या फिर आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो वहां पे भी आपको मेरी mail आईडी दिख जाएगी। आपको पेमेंट हो गई है, नोट्स मिलने में कोई दिक्कत आ रही है तो यूट्यूब पे कमेंट करने की जरूरत नहीं है, सीधा मुझे मेल कर दीजिए, आपको मिल जाएगा, बहुत लोगों को मिला भी है।
तो स्ट्रेटेजी क्या है अभी चार दिन, मान लो आपका एग्जाम पोस्टपोन नहीं होता है तो आपकी क्या स्ट्रेटेजी रहेगी चार दिन में? तो स्ट्रेटेजी यही है कि एक तो MAJOR WORKS की जो लिस्ट मैं आपको देता हूँ उसके आपने नोट्स बनाए होंगे, एक एक मेजर वर्क को आपने पढ़ा होगा अच्छे से, उसको मोटा मोटा रिवाइज करें। सिर्फ इतना रिवाइज करें कि कौन सी बुक कौन से ईयर में पब्लिश हुई है, कौन सा उसका राइटर है और उसके मेजर कैरेक्टर जो है दो चार, उनको आप याद कर लो मोटा मोटा। फिर बात आती है आपकी LITERARY THEORY की। थियरी के आप, आपने मेरे लेक्चर्स भी देखे होंगे, अगर नहीं देखे होंगे तो देख लेना। लेक्चर्स भी फटाफट खत्म हो जाते हैं, एक दिन में ही आप मेरे सारे लेक्चर्स देख सकते हो टू एक्स की स्पीड में, ठीक है। तो उसमें क्या है कि जो आपके कॉन्सेप्ट्स है, मेन बात आपने क्या याद रखनी है कि किस राइटर ने कौन सा कंसेप्ट दिया है, ठीक है। और, और उससे अगर आगे आप जा सकते हैं, आपके पास टाइम है, मेरे नोट्स भी आपके पास होंगे, उसमें बहुत शॉर्ट और क्रिस्प है सारी चीजें, तो आप उसको एक जितने मैंने बोल्ड लेटर्स में मैंने जितने भी इंपॉर्टेंट टर्म्स है या फिर कुछ उसमें बीच में कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है तो मैंने उसको बोल्ड लेटर्स में किया हुआ है, तो आप सिर्फ बोल्ड लेटर्स को रिवाइज कर सकते हो। या फिर आपने अगर हाईलाइट कुछ किया है उसमें तो आप हाईलाइटेड चीजें ही सीधा रिवाइज करें इस टाइम पे, क्योंकि इस टाइम पे कुछ भी नया पढ़ने का कोई फायदा होगा नहीं। और अभी भी चार पांच दिन है, अगर आपने नोट्स नहीं लिए तो आप ले सकते हैं, आपको बहुत फायदा देंगे वो, इन चार दिनों में भी आपको बहुत फायदा दे सकते हैं। और अगर इस बार भगवान ना करे कि ऐसा हो कि आपका नहीं हुआ qualify, तो अगली बार के लिए आपको आसानी रहेगी, ठीक है। तो दूसरा हमारा CRITICISM है। CRITICISM को भी आपको ऐसे ही करना है जैसे थियरी को करना है। CRITICISM में वैसे कोई ऐसा तो होता नहीं कि कोई कंसेप्ट दिया है किसी ने, लेकिन हो सकता है थोड़े बहुत कंसेप्ट है, लेकिन मेन बात तो ये है कि किसने किसके बारे में क्या कहा है, तो थोड़ा उसको भी आप रिवाइज कर ले, मेरे लेक्चर्स देख के कर ले या फिर नोट्स देख के कर ले, कुछ भी करके कर ले। CULTURAL STUDIES तो वैसे ही बीस पेजेस के नोट्स बनाए मैंने, वो तो ऑलरेडी मैंने बहुत शॉर्ट बनाया और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट राइटर्स है उन्हीं को उसमें रखा है। थियरी में भी मैंने ऐसे ही किया है, सारे में मोस्ट इंपॉर्टेंट राइटर्स ही है, आपको ज्यादा ऐसे मतलब दिक्कत कोई आएगी नहीं। और MAJOR WORKS की जो लिस्ट है, आपने क्या करना है कि जो लिस्ट है उस लिस्ट को रिवाइज कर लो, उसमें पब्लिशिंग ईयर्स तो साथ में है ही, क्रोनोलॉजिकली है, तो मुझे ऐसा लगता है कि दस, पाँच, दस क्वेश्चंस तो क्रोनोलॉजी के आने ही चाहिए इस बार। लेकिन एक इस बात का ध्यान रखना, इस बार पेपर ऑफलाइन मोड में हो रहा है, पहले भी ऑफलाइन हुआ करता था। मैं 2016 से नेट का एग्जाम दे रहा हूँ, ठीक है, कितने साल हो गए, आठ साल हो गए। तो उस टाइम पे जो नेट का एग्जाम है वो काफी टफ रहता था, क्योंकि एक ही पेपर बनाना है उन्होंने, शिफ्ट में पेपर बनेगा नहीं, तो एक शिफ्ट का बनेगा तो डिफिकल्ट बनेगा, थोड़ा सा लेंदी हो सकता है, डिस्क्रिप्टिव टाइप लंबे लंबे क्वेश्चंस हो सकते हैं, असर्शन रीजन भी हो सकता है और क्रोनोलॉजी के क्वेश्चंस भी हो सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा कंसेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चंस रहेंगे इस बार, पेपर वन में भी थोड़े से लंबे क्वेश्चंस रह सकते हैं और थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड ये पेपर रहने वाला है। हो सकता है कि इस बार क्रोनोलॉजी के इतने क्वेश्चंस देखने को ना मिले, लेकिन फिर भी आएंगे तो आएंगे, लेकिन इतने शायद ना आए, ऐसा मेरा अंदाजा है। तो मतलब घुमा फिरा के बात यही है कि डिटेल्ड स्टडी करनी है आपको, कंसेप्चुअल स्टडी करनी है, और इस टाइम पे तो आपको सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है, ठीक है जी। तो मेन मेरा मकसद यही है। अगर पोस्टपोन हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, आपको कुछ दिन और मिल जाएंगे पढ़ने के लिए, ठीक है। तो आप नोट्स ले लीजिए, तीन चार दिन में जितना भी आप रिवाइज उसको कर सकते हैं करें, और अगर पोस्टपोन हो जाता है तो आपको कुछ और दिन मिल जाएंगे, उसको आप फिर रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। रही लेक्चर्स की बात, तो मैं आने वाले टाइम में देखो जो कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स है यार, थियरी, criticism, culture studies, इस पे तो मैं ऑलरेडी लेक्चर्स बना ही चुका हूँ, ये समझने वाली चीज है। अब बाकी रह गया आपका BRITISH HISTORY, world literature, वो सारे रट्टे मारने वाली चीजें, तो इसीलिए मैं उनके लेक्चर्स पे इतना फोकस नहीं कर रहा हूँ। लेकिन हाँ, नोट्स बनाने पे मैं फोकस जरूर कर रहा हूँ। मैं बहुत जल्दी आपके लिए नोट्स भी लेकर आऊंगा। पेपर वन की भी मैंने आपको टेलीग्राम चैनल में बताया था कि मैं आपको बहुत जल्द एक बुक सजेस्ट करने वाला हूँ, लेकिन उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाएगा। वैसे भी तीन चार दिन रह गए, अब आपने जितना पढ़ना था वो पढ़ ही लिया होगा, तो अगली बार के लिए आपको वो पक्का मैं रिकमेंड करूंगा। एक अच्छी बुक को मैं पढ़ रहा हूँ, अभी देख रहा हूँ, कोई उस पर काम चला हुआ है, तो मैं आपको वो, वो बुक बहुत जल्दी रिकमेंड करूंगा, ठीक है। तब तक के लिए आप मतलब अभी लास्ट के दिनों में बिल्कुल भी एक भी सेकंड वेस्ट नहीं करना है आपने, ठीक है। गायब हो जाओ, अंडरग्राउंड हो जाओ, और जितने भी आ, मेरे नोट्स आपके पास पांच टॉपिक्स पे जो नोट्स है उनको रिवाइज करो, और उसके अलावा जो आपके सोर्सेज है जहां से भी आप पढ़ रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है इस टाइम पे, ठीक है। और आ, मेरी तरफ से हमेशा आप लोगों को आ, मतलब मेरी दुआएं हैं, प्यार है, और मैं प्रे करूंगा, मंदिर जाऊंगा आप लोगों के लिए कि आप सभी लोग जिन्होंने भी मेहनत की है, बहुत ज्यादा मेहनत की, देखो मेहनत सभी लोग करते हैं, लेकिन जो दूसरों से ज्यादा मेहनत करेगा फल उसी को मिलता है, जो दूसरों से कुछ हटके करेगा फल उसी को मिलता है। ध्यान रखना, मेहनत दुनिया कर रही है, ठीक है, दुनिया में हर बंदा मेहनत कर रहा है, लेकिन जो दूसरों से कुछ हटके मेहनत करेगा उसको जरूर मिलेगा। आज नहीं तो कल लेट मिलेगा, लेकिन मिलेगा जरूर। अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, मेहनत करोगे तो मिलेगा, ठीक है। मजे करो। और अब तो शायरियां भी भूल गया मैं, किसी की जान किसी की फरियाद तो क्या था जो मैं लास्ट में बोलता था, आप लोगों को पता होगा। तो कल भी मेरा एक लेक्चर था, बहुत बड़ी जगह लेक्चर था मेरा, बहुत सोशल मीडिया पे जो लोग मेरे साथ जुड़े हैं, Dana Multitasker इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं मुझे, जो वहाँ पे जुड़े उन्होंने देखा होगा। तो मेरे लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी कि मैं वहाँ गया। तो ये सारी चीज़ें चली हुई थी, तो मैं इसीलिए ना मैं लेक्चर्स बना पाया, ना मैं वीडियोस बना पाया, और ना ही मैं अभी नोट्स पूरे कर पा रहा हूँ। उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा, लेकिन आप मेरे साथ जुड़े रहें, सब कुछ हो जाएगा, वक्त के साथ साथ सब कुछ हो जाएगा, ठीक है। तो ऑल द बेस्ट आप सभी लोगों को, और घबराना नहीं है, ठीक है, और डरना नहीं है। सबसे बड़ी बात है डरना नहीं है। उन तीन घंटों में इतनी जबरदस्त परफॉर्मेंस आपने देनी है जितनी आपने तीन सालों में ना दी हो, जितनी आपने तैयारी में परफॉर्मेंस ना दी हो, वो सारी जान आपने उन तीन घंटों में फूक देनी है, और पिछली रात जम के सोना है, ठीक है, ताकि आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश रहे। ऐसा नहीं कि आप सारी रात जागे हुए, यार मैं तो पढ़ूंगा पढ़ूंगा या पढ़ूंगी पढ़ूंगी, जब तक पेपर के लिए आधा घंटा नहीं रहता तब तक पढ़ूंगी, वो गलती मत करना। लास्ट नाइट पूरा सो जाना, चिल मारना, ठीक है। Okay, bye, take care, all the best.